तो हाय गाइस, मैं हूं sksama और आज हम सॉल्व करेंगे Make the Sum Even. ये Question था आपका March Lunchtime 2021 का। अ, ये Question आप यहाँ से आके एक बार खुद से पढ़ जरूर लीजिएगा। Question काफ़ी आसान Question था, इसमें आपको छोटा सा एक चीज़ मतलब ऑब्जर्व करना था, आप समझ जाते कि अच्छा ये ऐसा हो रहा है, ठीक है। सबसे बड़ा हिंट आपका ये इस पार्ट में है Question का, ठीक है। तो Question में दिया हुआ क्या है ये वो जानते हैं, फिर Question को हम सॉल्व करेंगे। तो Question में दिया हुआ है कि हमारे पास एक एरे है, ठीक है, हमारे पास एरे है, इसका जो सम है, एरे का जो सम है, हमें इसे इवन बनाना है, ठीक है। इवन बनाए तो इवन हम कैसे बना सकते हैं? मान लो अगर ऑड है सम, ठीक है, अगर ऑड है तो इसे हमें इवन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें यही बताना है कि इसके ऑड से इवन बनाने में कितने स्टेप लगेंगे, एक लगेगा, दो लगेगा, तीन लगेगा, एक भी स्टेप नहीं लगेगा। और अगर पॉसिबल ही नहीं है, अगर ये ऑड सम इसका ऑड है और इसको कन्वर्ट करना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है, तब आपको माइनस वन प्रिंट कर देना है, ठीक है। तो हम, अ, कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं इसका जो सम है उसको हम क्या कर सकते हैं कि हम कोई एक नंबर को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इसमें से कोई भी एक नंबर को सेलेक्ट करेंगे और उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं। कैसे रिप्लेस कर सकते हैं? उसको हम रिप्लेस कर सकते हैं यहाँ पे जो दिया हुआ है। तो कैसे रिप्लेस कर सकते हैं? मान लो हम ए आई को सेलेक्ट किए तो उसको हम कैसे रिप्लेस करेंगे, हम करेंगे उसको ए आई का power P, where P is maximum of zero comma A of I by two minus one. मतलब, अ, ये देखो, ये ए आई को हमने सेलेक्ट किया है, ठीक है, तो ए आई को हमें पावर करना है पी का। पी क्या है? पी है हमारा maximum of zero comma A I, ये ए आई हो गया, तो A I by two minus one, ठीक है, तो ये हो गया। तो ये सबसे बड़ा Question का हिंट था, ठीक है। कैसे हिंट था आइए बताता हूँ। तो देखो सबसे पहले आप बेस कंडीशन समझ लो कि हमारा जो एरे है, ठीक है, हमारा जो एरे है इसका सम अगर ऑलरेडी इवन है, ठीक है, अगर ऑलरेडी इवन है तब तो हमें एक भी स्टेप नहीं लगेगा, ठीक है, तब तो हमें जीरो स्टेप लग जाएगा। अगर मान लो ये ऑड है, ठीक है, तो इसको हम कैसे चेंज करें, ठीक है। देखो भाई एक चीज़ आप ये जानो कि कोई, कोई भी जैसे कोई नंबर है ए आई, ठीक है, उसका आप कुछ पावर कर रहे हो पी, ठीक है, तो अगर ए आई इवन है, ठीक है, अगर ए आई इवन है तो ये जो वैल्यू आएगा ना, ये जो वैल्यू आएगा ए आई का पावर पी, ये भी इवन रहेगा। मान लो अगर ये इवन था, ए आई ऑलरेडी इवन था, तो ए आई का पावर पी भी हमारा इवन ही रहेगा। क्यों रहेगा समझ रहे हो? जैसे फोर का क्या होगा, four into four into four into four into four, यही चीज़ होगा ना, तो ये तो इवन ही ना रहेगा भाई। या six into six into six into six, ये, ये भी इवन रहेगा, या फिर आप बीस इंटू बीस इंटू बीस इंटू बीस कर लो, इवन ही रहेगा, समझ गए? तो ये चीज़ होगा। और अगर मान लो ए आई ऑड है, ठीक है, अगर मान लो ए आई जो है ये हमारा ऑड है, तो इसका ए आई का पावर पी जो होगा, ए आई का पावर पी, ये भी हमारा ऑड ही रहेगा, समझ रहे हो कैसे? देखो three into three into three into three, ये करके देख लो, ये हमेशा ऑड ही आएगा, ठीक है। या फिर अगर आप और भी कुछ नंबर ले सकते हो, जैसे nine into nine into nine into nine into nine, तो ये भी हमेशा ऑड रहेगा, ठीक है। तो अगर ऑड नंबर का कुछ भी पावर करोगे तो वो ऑड आएगा, इवन नंबर का कुछ भी पावर करोगे तो आप इवन ही आएगा, ठीक है। इतना आप समझ लो बेसिक। तो अब देखो जैसे ये हमारा मान लो एरे है, ठीक है, ये हमारा एरे है, इसका सम जो है ये ऑड है, इसका सम ऑड है क्योंकि इवन आएगा तो उसमें तो जीरो स्टेप लगेगा, तो बेसिक कंडीशन में बता दिया, इसका सम ऑड है, ठीक है। तो मान लो हम ए आई को रिप्लेस कर रहे हैं, मान लो यहाँ का ए आई को रिप्लेस कर रहे हैं, तो पहले सबसे पहले क्या करेंगे, इसका जो सम होगा, ठीक है, इसका जो सम होगा इससे हम माइनस ए आई करेंगे, ठीक है, इससे माइनस ए आई करेंगे। सम ऑड था, मान लो ए आई अगर इवन है, ठीक है, पहले मान लो कि ए आई इवन है, तो odd minus even, odd minus even मतलब जैसे सेवन माइनस टू करेगा तो क्या आएगा, फाइव आएगा, तो ऑड माइनस इवन भी आपका ऑड होता है, ठीक है, तो ये ऑड ही होगा, ठीक है, तो ये ऑड हो गया। अब इसको हम क्या चीज़ से रिप्लेस कर रहे हैं, ए आई का पावर पी से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है, ए आई का पावर पी, मैंने बताया कि ये इवन है, इवन का कुछ भी पावर करोगे तो वो भी इवन आएगा, तो ये फिर क्या होगा, ये इवन नंबर ही रहेगा, ये इवन नंबर रहेगा, तो क्या हो जाएगा, ऑड प्लस इवन हो जाएगा, ठीक है, ऑड प्लस इवन हो गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका ऑड हो जाएगा। जैसे कोई एग्जाम्पल लेना है तो जैसे वही मान लो सेवन प्लस टू ले लो, ये आपका क्या हो गया, नाइन हो गया, तो ऑड प्लस इवन आपका ऑड ही होता है, ठीक है, तो फिर भी ये ऑड रह गया, दिखा एक चीज़ दिखा ना कि ऑड रह गया। अब दूसरा कंडीशन पे आते हैं, फिर से वो हमारा एरे हो गया, ठीक है। अब मान लो फिर से हम ए आई को यहाँ का सेलेक्ट किए, ठीक है, ए आई सेलेक्ट किए, पिछला बार हमने क्या सेलेक्ट किया, पिछला बार हमने इवन माना था, अब हम ऑड मान के चल रहे हैं, ठीक है, ऑड मान के चलेंगे तो क्या होगा, इसका सम जो है, इसका सम जो है ये तो ऑड है हमें पता है, इवन में तो जीरो आएगा, ठीक है, तो इसका सम जो है ये ऑड है, ठीक है, इसमें से हम क्या माइनस कर रहे हैं, इसमें से हम ऑड माइनस कर रहे हैं, तो ये ऑड हो गया, तो ये क्या आएगा, ये हमारा हो जाएगा इवन, ठीक है, ये इवन हो जाएगा। अगर आपको एग्जाम्पल चाहिए तो जैसे मान लेते हैं सेवन माइनस थ्री, ये कितना हो जाएगा, आपका फोर हो जाएगा, तो ये आपका इवन हुआ, ठीक है। तो, तो ये सम क्या है, ऑड है, नंबर क्या है, ऑड है, ए I odd है, तो इसका जो आंसर आएगा वो इवन हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हम इसको क्या चीज़ से रिप्लेस कर रहे हैं, ए आई का पावर पी से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है, ए आई का पावर पी से रिप्लेस हुआ, ए आई का पावर पी क्या होगा, ये भी हमारा ऑड होगा, मैंने जस्ट बताया था अभी। तो इवन प्लस फिर ऑड हो गया, तो इसका सम क्या रह गया, इसका सम फिर से हमारा ऑड ही रह गया, दिख रहा है ना, इसका सम ऑड ही रह गया। तो मतलब आप नंबर को चेंज कर दिए फिर से ऑड ही रह गया। कितने भी नंबर को आप चेंज करते जाओ, अगर ऑड नंबर को चेंज करोगे तो वो ऑड ही सम फिर ऑड रह जाएगा, अगर इवन को चेंज करते जाएगा तो फिर सम ऑड रह जाएगा, समझ रहे हो ना, क्योंकि इवन माइनस होता है तो इसका इवन प्लस हो जाता है, ऑड माइनस होता है तो उसका तो ऑड प्लस हो जाता है, ठीक है, चेंज होके। तो ये आपका सम जो है वो इंक्रीज तो कर रहा है लेकिन ऑड ही रह जा रहा है, ठीक है। तो इवन भैया कैसे बनाए, इवन भैया कैसे बनाए, तो इवन बनाने का तरीका देखो क्या है।
हमारा क्या लेना है, हमें ए आई का पावर पी लेना है, ठीक है। पी क्या है, पी है मैक्सिमम ऑफ, ठीक है, maximum of A I by two minus one comma zero, ठीक है। ये ज़ीरो किस वक्त में सेलेक्ट होगा, आपने हमेशा देखा होगा कि मान लो अगर ए आई का वैल्यू कुछ जैसे कुछ भी ले लो, फोर भी ले लो, तो four by two minus one कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा टू हो जाएगा, ठीक है, टू माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन, ठीक है। अब अगर फाइव ले लो तो फाइव भी five by two minus one कितना हो जाएगा, ये फिर से आपका टू होगा, फिर ये भी वन हो जाएगा, ठीक है, तो ये वन होगा। जैसे जैसे नंबर बढ़ते जाएगा ये, ये पी का वैल्यू भी बढ़ते जाएगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर आप ये सेलेक्ट किए, मान लो ए आई का वैल्यू टू होगा, ठीक है, ए आई का वैल्यू टू होगा तो two by two minus one, two by two minus one क्या हो गया, ये हमारा हो जाएगा वन माइनस वन, ये क्या इतना हो गया, ये जीरो हो जाएगा, तो जीरो सेलेक्ट होगा, ठीक है। और आपको तो इतना तो पता ही होगा कि कुछ मान लो कोई नंबर है एक्स, उसका अगर पावर करोगे जीरो तो ये क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ठीक है, ये वन हो गया। तो अब देखो सीन क्या होगा, मान लो जो हमारा एरे था, मान लो जो हमारा एरे था इसका सम तो ऑड था, ठीक है, ऑड था इसीलिए हम सब झमेला कर रहे हैं अभी, तो ऑड था और इसमें कहीं ना कहीं टू प्रेजेंट है, ठीक, कहीं ना कहीं टू प्रेजेंट है। तो टू को जब हम कन्वर्ट करेंगे, टू को जब हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या सीन होगा, टू को कन्वर्ट करने से ये हो जाएगा टू का पावर जीरो हो जाएगा। क्यों मैंने बताया, क्योंकि two by two minus one ये कितना हो जाएगा जीरो, टू का पावर जीरो हो गया तो ये कितना हो गया, ये हो गया वन। तो ये नंबर इवन था, इवन से चेंज होके हो गया ऑड, तो ये ऑड माइनस इवन हुआ, ठीक है, टू इवन है तो ये कितना हो जाएगा, ये ऑड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर फिर प्लस क्या हो रहा है, प्लस वन है, तो वन क्या है, हम वन है हमारा एक ऑड नंबर, तो ऑड प्लस ऑड क्या हो जाएगा, ऑड प्लस ऑड हमारा इवन हो जाएगा, ठीक है, तो यही चीज़ होगा। तो अब इतना देख के आप समझ ही गए होंगे कि अगर इवन है तब तो आपको जीरो स्टेप लगेगा, अगर ऑड है, ठीक है, अगर सम, सम जो है इवन है, मतलब कि अगर सम इवन है, ठीक है, अगर जो हमारा सम ऑलरेडी इवन है तो उसमें जीरो स्टेप लगा, अगर सम ऑड है तो ये हम कभी भी चेंज नहीं कर पाएंगे। अगर सिर्फ टू हुआ, अगर हमारा एरे में टू प्रेजेंट करता है तभी उसको हम चेंज कर पाएंगे, ठीक है। तो और टू को चेंज करने में कितना स्टेप लगा, टू को वन वन में सिर्फ एक ही स्टेप लगा, तो आपका आंसर जो है, आपका आंसर जो है या तो जीरो होगा या तो वन होगा या तो माइनस वन होगा। जीरो किस केस में, जब सम ऑलरेडी इवन है, माइनस वन किस केस में कि सम ऑड है और टू प्रेजेंट नहीं है, और वन किस केस में कि सम ऑड है और टू प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये केस में तो यही चीज़ था और कुछ नहीं था। सो code देखना तो आइए मैं code दिखा देता हूँ आपको। ये रहा इसका code, ये रहा एरे, एक बना लिया फ्लैग टाइप का कि टू है कि नहीं, अगर टू है जीरो मान के चल रहे हैं कि नहीं है, और सम को देख ले रहे हैं, ठीक है। अगर और यहाँ पे इनपुट लेते जा रहे हैं, उसको सम बनाते जा रहे हैं, और if A I is double equal to two है को वन कर दे रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि टू है कि नहीं चेक करें, अगर वन है इसका मतलब टू है, तो सम अगर ऑलरेडी इवन है तो सी आउट जीरो कर दो, अगर नहीं, ठीक है, अगर नहीं है तो टू, अगर इवन नहीं है तो ऑड होगा, और ऑड है तो उसमें टू चाहिए, टू है इक्वल टू वन तो सी आउट वन कर दो कि एक स्टेप लगेगा, और टू है ही नहीं और सम ऑड है तो माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो यही चीज़ था।
तो अगर आप जैसे डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम सीखना चाहते हैं या फिर इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप ये कोर्स आके चेक कर सकते हैं। और भी बहुत सारे कोर्स है, जैसे टेस्ट सीरीज लेना हो या कुछ भी लेना हो तो आप चेक कर सकते हैं। Machine learning, Python, system design, बहुत सारे कोर्सेस हैं। तो अगर आपको लेना है तो SKSama GFG coupon use करना ना भूले, फ्लैट टेन परसेंट आपका ऑफ हो जाएगा। और साथ ही साथ ये दोनों कोर्सेज में इंटरव्यू प्रिपरेशन और डीएसए वाले कोर्स में आपको इंटर्नशिप का भी मौका मिलता है। तो आज के वीडियो में इतना ही था, तब तक धन्यवाद, ध्यान रखें, सेफ रहें, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।
Enroll now for the best in industry Data Structures and Algorithms course, DSA self-paced, with highly organized content and access to premium video lectures recorded by Mr. Sandeep Jain himself, covering all the important DSA topics, along with more than 200 plus algorithmic problems of varying difficulty, which will keep your brain always drilling deeper into concepts. And don't worry if your code lets you down sometimes. A customized hint section is always there to help. Evaluate yourself with the periodic contests and become the DSA expert these companies want. Take charge now and make DSA your biggest strength with us.